नवश्कार दोस्तों मैं सुटिश्रवास्तवर इंडिया में आपका आस्पागत करती हूँ जैसे जैसे T20 विशुकप 2021 के आयोजन का वक्त करीब आ रहा है सभी देश अपनी अपनी टीमों को अंतिम रूफ देने की दिशा में जुट गए हैं टीम में जगा हासिल करने के लिए खिलाडी भी कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं ऐसा है कुछ पाकिस्तान के खिलाडीों के साथ भी हो रहा है CPL 2021 में पाकिस्तान के खिलाडी गेंद और बले से धमाकेदार प्रदर्शन करके चैन करताओं का ध्यान अपनी और आकरशित करने की पूरजोर कोशिच कर रहे हैं केरिमेन प्रीमियर लिग में पाकिस्तान के बले बाज शोईब मलिक भी अपना जलवा दिखाने का काम कर रहे हैं गुयाना अमेजन वारियर की टीम के लिए खेल रहे शोईब मलिक अब एक अजीबो गरी विस्तिती की वज़े से चर्चा में आ गए हैं शोईब मलिक अपने प्रदर्शन की वज़े से नहीं बलकि जूते पर एक चमच शिपकने के चलते सुर्ख्यों में आ गए हैं जरसर शोईब मलिक जूते पर काटे वाली चमच की साथ बल्ले बाजी करने मैदान पर उत्रे ये एक प्लास्टिक की चमच थी शोईब मलिक के दाएं पैर की जूते में प्लास्टिक की चमच फसी थी मलک ने कुछ दे खेला तब जाकर उन्हें चमच के बारे में पता चला इसके बाद मलक ने जूता निकल वाया और फिर साथी खिलारी को बुला कर चमच को बाहर फिकवा दिया बता दे कैमरे में जूते में चमच नजर आई तो ग्राउंड पर मौजूद खिलाड़ी और कमेंटेटर्स अपनी हसी नहीं रूप पाए शोईब की तस्वीर भी सोचल मीडिया पे जम कर वाइरल हो रही है जिसमें जूते में फसी चमच दिख रही है तसे आपको बता दे शोई मलिक सेंट किट्स एंड नोवियस पेट्रियोट के खिलाफ कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर सके उन्होंने चौथे नंबर पर बल्ले बाजी करते वे बारा गेंदों में बारा रन बनाए अमिजन बॉरियर ने 41 रन का लक्ष दिया था जिसे पेट्रियोट्स ने दो बिकेट पर साथ गेंद शेस रहते हासल कर लिया फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए वन इंडिया